C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। पृष्ठ संख्या 215 प्रश्नावली तेरह दशमलव एक एक। एक रेलवे स्टेशन के निकट कार पार्किंग शुल्क इस प्रकार हैं। चार घंटों तक साठ रुपये, आठ घंटों तक सौ रुपये, बारह घंटों तक एक सौ चालीस रुपये, चौबीस घंटों तक एक सौ अस्सी रुपये। जाँच कीजिए कि क्या कार पार्किंग शुल्क पार्किंग समय के प्रत्यक्ष अनुपात में है। पृष्ठ संख्या 216 दो। एक पेंट के मूल मिश्रण यानी बेस के आठ भागों में लाल रंग के पदार्थ का एक भाग मिलाकर मिश्रण तैयार किया जाता है। निम्नलिखित सारणी में मूल मिश्रण के वे भाग ज्ञात कीजिए जिन्हें मिलाए जाने की आवश्यकता है। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है लाल रंग के पदार्थ के भाग एक, चार, सात, बारह, बीस। दूसरी पंक्ति है मूल मिश्रण के भाग आठ, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। तीन, प्रश्न दो में यदि लाल रंग के पदार्थ के एक भाग के लिए 75 ml मूल मिश्रण की आवश्यकता है तो मूल मिश्रण के 1800 ml में हमें कितना लाल रंग का पदार्थ मिलाना चाहिए? चार, किसी सॉफ्ट ड्रिंक फैक्ट्री में एक मशीन 840 बोतलें छह घंटे में भरती है, वह मशीन पाँच घंटे में कितनी बोतलें भरेगी? पाँच, एक बैक्टीरिया या जीवाणु के फोटोग्राफ यानी चित्र को पचास हज़ार गुना आवर्धित करने पर उसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर हो जाती है, जैसा कि संलग्न चित्र में दर्शाया गया है। इस बैक्टीरिया की वास्तविक लंबाई क्या है? यदि फोटोग्राफ को केवल बीस हज़ार गुना आवर्धित किया जाए तो उसकी आवर्धित लंबाई क्या होगी? छह, एक जहाज़ के मॉडल में उसका मस्तूल यानी मास्ट 9 सेंटीमीटर ऊँचा है, जबकि वास्तविक जहाज़ का मस्तूल 12 मीटर ऊँचा है। यदि जहाज़ की लंबाई 28 मीटर है तो उसके मॉडल की लंबाई कितनी है? सात, मान लीजिए दो किलोग्राम चीनी में नौ गुणा दस की घात छह क्रिस्टल हैं। निम्नलिखित चीनी में कितने चीनी के क्रिस्टल होंगे? एक पाँच किलोग्राम, दो एक दशमलव दो किलोग्राम।
आठ, रश्मि के पास एक सड़क का मानचित्र है जिसके पैमाने में एक सेंटीमीटर की दूरी 18 किलोमीटर निरूपित करती है। वह उस सड़क पर अपनी गाड़ी से बहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है। उसके द्वारा तय की गई दूरी मानचित्र में क्या होगी? नौ, एक पाँच मीटर साठ सेंटीमीटर ऊँचे ऊर्ध्वाधर खंभे की छाया की लंबाई तीन मीटर बीस सेंटीमीटर है। उसी समय पर ज्ञात कीजिए। एक, दस मीटर पचास सेंटीमीटर ऊँचे एक अन्य खंभे की छाया की लंबाई। दो, उस खंभे की ऊंचाई जिसके छाया की लंबाई पाँच मीटर है। दस, माल से लदा हुआ एक ट्रक 25 मिनट में 14 किलोमीटर चलता है। यदि चाल वही रहे तो वह पाँच घंटे में कितनी दूरी तय कर पाएगा? इन्हें कीजिए। एक, वर्गांकित कागज़ पर भिन्न भिन्न भुजाओं के पाँच वर्ग खींचिए। निम्नलिखित सूचना को एक सारणी के रूप में लिखिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें पाँच स्तंभ हैं, वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन, वर्ग चार, वर्ग पाँच। इस सारणी में चार पंक्तियाँ भी हैं। एक भुजा की लंबाई यानी L, परिमाप यानी P, L बटा P, क्षेत्रफल यानी A, L बटा A। रिक्त स्थान भरिए। ज्ञात कीजिए कि क्या भुजा की लंबाई A वर्ग के परिमाप के अनुक्रमानुपाती है, B वर्ग के क्षेत्रफल के अनुक्रमानुपाती है। दो, पाँच व्यक्तियों के लिए हलवा बनाने के लिए निम्नलिखित सामग्री की आवश्यकता होती है। सूजी या रवा 250 ग्राम, चीनी 300 ग्राम, घी 200 ग्राम, पानी 200 ग्राम। समानुपात की अवधारणा का प्रयोग करते हुए अपनी कक्षा के लिए हलवा बनाने के लिए इन सामग्रियों की मात्राओं में होने वाले परिवर्तनों का आकलन यानी एस्टिमेट कीजिए। तीन, एक पैमाने का चुनाव करते हुए अपनी कक्षा के कमरे का मानचित्र खींचिए, जिसमें खिड़कियाँ, दरवाजे, ब्लैक बोर्ड इत्यादि दर्शाए गए हों। एक उदाहरण यहाँ दिया गया है।
यहाँ पर एक कक्षा के कमरे का मानचित्र बना है। इसमें तीन खिड़कियाँ, एक दरवाज़ा और एक श्याम पट है। एक भुजा साढ़े चार सेंटीमीटर है, दूसरी भुजा पाँच सेंटीमीटर है। पैमाना है एक अनुपात दो सौ। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। सीधा समानुपात विचरण की अब तक हल की गई समस्याओं में से कुछ को लीजिए। क्या आप सोचते हैं कि इन समस्याओं को इकाई की विधि या ऐकिक विधि यानी यूनिटरी मेथड से हल किया जा सकता है? तेरह दशमलव तीन प्रतिलोम अनुपात। दो राशियाँ इस प्रकार भी परिवर्तित हो सकती हैं या बदल सकती हैं कि यदि एक राशि में वृद्धि होती है तो दूसरी राशि में कमी होती है तथा एक में कमी होने पर दूसरी में वृद्धि होती है। उदाहरणार्थ, जब किसी काम पर अधिक व्यक्ति लगाए जाते हैं तो वह काम कम समय में पूरा हो जाता है। इसी प्रकार यदि चाल बढ़ा दी जाए तो एक निश्चित दूरी तय करने में कम समय लगता है। इसको समझने के लिए आइए निम्नलिखित स्थिति को देखें। जाहिदा अपने स्कूल चार विभिन्न प्रकारों से जा सकती है। वह पैदल जा सकती है, दौड़कर जा सकती है, साइकिल पर जा सकती है और कार में जा सकती है। संलग्न सारणी का अध्ययन कीजिए। इस सारणी में चार स्तंभ हैं, पैदल चलकर, दौड़कर, साइकिल पर, कार द्वारा। पहली पंक्ति है चाल किलोमीटर पर आर में, तीन, छह जो कि दो गुना है, नौ जो कि तीन गुना है, पैंतालीस जो कि पंद्रह गुना है। दूसरी पंक्ति है लिया गया समय मिनटों में, तीस, पंद्रह जो कि एक बटा दो है, दस जो कि एक बटा तीन है, दो जो कि एक बटा पंद्रह है। ध्यान दीजिए कि जब चाल में वृद्धि होती है तो समान दूरी को तय करने में लगने वाले समय में कमी होती है। जब जाहिदा दौड़कर अपनी चाल दुगनी करती है तो उसके द्वारा लिया गया समय एक बटा दो हो जाता है। पृष्ठ संख्या 218। जब वह अपनी चाल साइकिल पर तीन गुना करती है तो उसके द्वारा लिया गया समय एक बटा तीन रह जाता है। इसी प्रकार जब वह अपनी चाल पंद्रह गुना करती है तो उसके द्वारा लिया गया समय एक बटा पंद्रह रह जाता है। अर्थात समय में होने वाली कमी का अनुपात चाल में होने वाली संगत वृद्धि के अनुपात का प्रतिलोम यानी इन्वर्स होता है।
क्या हम कह सकते हैं कि गति और समय व्युत्क्रमानुपात में परिवर्तित होते हैं? किसी संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम यानी इनवर्स उसका व्युत्क्रम यानी रेसिप्रोकल होता है। इस प्रकार एक बटा दो दो का प्रतिलोम है। ध्यान दीजिए कि दो गुणा एक बटा दो बराबर है एक बटा दो गुणा दो बराबर है एक। आइए एक अन्य उदाहरण पर विचार करें। एक विद्यालय गणित की पाठ्य पुस्तकों के लिए छह हजार रुपये खर्च करना चाहता है। चालीस रुपये प्रति पुस्तक की दर से कितनी पुस्तकें खरीदी जा सकती हैं? स्पष्ट है कि डेढ़ सौ पुस्तकें खरीदी जा सकती हैं। यदि एक पाठ्य पुस्तक का मूल्य चालीस रुपये से अधिक हो तो उसी निश्चित राशि में डेढ़ सौ से कम पुस्तकें खरीदी जाएँगी। निम्नलिखित सारणी को समझिए। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। प्रत्येक पुस्तक का मूल्य रुपए में चालीस, पचास, साठ, पचहत्तर, अस्सी, सौ। दूसरी पंक्ति है खरीदी जा सकने वाली पुस्तकों की संख्या डेढ़ सौ, एक सौ बीस, सौ, अस्सी, पचहत्तर, साठ। आप क्या समझते हैं? आप समझेंगे कि यदि प्रत्येक पुस्तक के मूल्य में वृद्धि होती है तो एक निश्चित फंड यानी राशि में खरीदी जा सकने वाली पुस्तकों की संख्या में कमी हो जाएगी। जब पुस्तक का मूल्य चालीस रुपए से पचास रुपए होता है तो इसकी वृद्धि का अनुपात चार अनुपात पाँच है तथा संगत पुस्तकों की संख्या डेढ़ सौ से कम होकर एक सौ बीस होने पर अनुपात पाँच अनुपात चार है। इसका अर्थ है कि दोनों अनुपात एक दूसरे से प्रतिलोम यानी इनवर्स हैं। ध्यान दीजिए कि दोनों राशियों के संगत मानों का गुणनफल अचर अर्थात चालीस गुणा डेढ़ सौ बराबर है पचास गुणा एक सौ बीस बराबर है छह हजार। यदि हम प्रत्येक पुस्तक के मूल्य रुपए में को x तथा खरीदी गई पुस्तकों की संख्याओं को y से निरूपित करें तो जब x में वृद्धि होती है तब y में कमी होती है और विलोमतः यह ध्यान देना महत्वपूर्ण है कि गुणनफल xy अचर रहता है। हम कहते हैं कि x y के साथ प्रतिलोम रूप से विचरण यानी वेरीज इनवर्सली करता है तथा y x के साथ प्रतिलोम रूप से विचरण करता है।
इस प्रकार दो राशियाँ x और y प्रतिलोम समानुपात में विचरित कही जाती हैं, यदि उनके बीच में xy बराबर है k के प्रकार का कोई संबंध हो, जहाँ k कोई अचर है। यदि x के मानों x1, x2 के लिए y के संगत मान क्रमशः y1, y2 हों, तो x1, y1 बराबर है x2, y2 बराबर है k, अर्थात x1 बटा x2 बराबर है y2 बटा y1 होता है। हम कहते हैं कि x और y प्रतिलोम अनुपात यानी इनवर्स प्रोपोर्शन में हैं। अतः उपरोक्त उदाहरण में एक पुस्तक का मूल्य और एक निश्चित धनराशि में खरीदी जाने वाली पुस्तकों की संख्या व्युत्क्रमानुपाती है। इसी प्रकार एक वाहन की चाल और उसके द्वारा एक निश्चित दूरी तय करने में लिया गया समय परस्पर प्रतिलोम अनुपात में बदलते हैं। इसी प्रकार की कुछ अन्य राशियों के युग्मों के उदाहरणों के बारे में सोचिए जो प्रतिलोम अनुपात में बदलती यानी विचरित होती हैं। अब आप फर्नीचर को व्यवस्थित करने की उस समस्या पर ध्यान दे सकते हैं जो हमने इस अध्याय की भूमिका में वर्णित की थी। प्रतिलोम समानुपात को और अच्छी प्रकार से समझने के लिए एक क्रियाकलाप यहाँ दिया जा रहा है। पृष्ठ संख्या 219।
इन्हें कीजिए। एक वर्गांकित कागज लीजिए और उस पर 48 काउंटरों यानी काउंटर्स को पंक्तियों की विभिन्न संख्याओं में नीचे दर्शाए अनुसार व्यवस्थित कीजिए। यहाँ पर हमने 48 काउंटरों को पहले चार पंक्तियों और 12 स्तंभों में लगाया है। इसके बाद इन्हें छह पंक्तियों और आठ स्तंभों में लगाया है। यहाँ पर एक सारणी बनी है। सारणी की पहली पंक्ति है। पंक्तियों की संख्या यानी आर, आर एक, दो, आर दो, तीन, आर तीन, चार, आर चार, छः, आर पाँच, आठ। पंक्ति दो, स्तंभों की संख्या यानी सी, सी एक, रिक्त स्थान, सी दो, रिक्त स्थान, सी तीन, बारह, सी चार, आठ, सी पाँच, रिक्त स्थान। आप क्या समझते हैं? जब आर में वृद्धि होती है तो सी में कमी होती है। एक, क्या आर एक अनुपात आर दो बराबर है सी दो अनुपात सी एक?
दो, क्या आर तीन अनुपात आर चार बराबर है सी चार अनुपात सी तीन? तीन, क्या आर और सी परस्पर व्युत्क्रमानुपाती हैं? इस क्रियाकलाप को 36 काउंटरों के साथ प्रयास कीजिए। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित सारणियों पर गौर कीजिए तथा ज्ञात कीजिए कि कौन से चरों यहाँ x और y के युग्म परस्पर प्रतिलोम समानुपात में हैं। एक, इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है x पचास, चालीस, तीस, बीस। दूसरी पंक्ति है y पाँच, छह, सात, आठ। दो, यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है x सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ। दूसरी पंक्ति है y साठ, तीस, बीस, पंद्रह। तीन, यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है x नब्बे, साठ, पैंतालीस, तीस, बीस, पाँच। दूसरी पंक्ति है y दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस। आइए कुछ ऐसे उदाहरणों पर विचार करें जहाँ हम प्रतिलोम समानुपात की अवधारणा का प्रयोग करते हैं। जब दो राशियाँ x और y प्रत्यक्ष या सीधे समानुपात में होती हैं, अर्थात अनुक्रमानुपाती होती हैं, तो इन्हें x अल्फा y भी लिखा जाता है। जब दो राशियाँ x और y प्रतिलोम समानुपात में अर्थात व्युत्क्रमानुपाती होती हैं, तो उन्हें x अल्फा एक बटा y भी लिखा जाता है। पृष्ठ संख्या 220 उदाहरण सात। एक टंकी को एक घंटे 20 मिनट में भरने के लिए छह पाइपों यानी पाइप्स की आवश्यकता पड़ती है। यदि उसी प्रकार के केवल पाँच पाइपों का ही उपयोग किया जाए तो वह टंकी कितने समय में भरेगी? हल, मान लीजिए कि टंकी को भरने का वांछित समय x मिनट है, तब हमें निम्नलिखित सारणी प्राप्त होती है।
इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है पाइपों की संख्या छः, पाँच। दूसरी पंक्ति है समय मिनटों में अस्सी एक्स। पाइपों की संख्या जितनी कम होगी, टंकी को भरने में उतना ही अधिक समय लगेगा। अतः यह एक प्रतिलोम समानुपात की स्थिति है। अतः 80 गुणा छः बराबर है x गुणा पाँच, एक्स वाई वाई एक बराबर है एक्स दो वाई दो, या 80 गुणा छः बटा पाँच बराबर है x या x बराबर है छियानवे। इस प्रकार टंकी को पाँच पाइपों द्वारा छियानवे मिनट अर्थात एक घंटा छत्तीस मिनट में भरा जाएगा। उदाहरण आठ, एक छात्रावास में सौ विद्यार्थी हैं और उनके भोजन की सामग्री 20 दिन के लिए पर्याप्त है। यदि इस समूह में 25 विद्यार्थी और आ जाएँ, तो यह भोजन सामग्री कितने दिन चलेगी? हल, मान लीजिए कि भोजन सामग्री 125 विद्यार्थियों के लिए y दिन तक चलेगी। हम निम्नलिखित सारणी प्राप्त करते हैं। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है विद्यार्थियों की संख्या 100, 125। दूसरी पंक्ति है दिनों की संख्या 20 y। ध्यान दीजिए कि जितने विद्यार्थी अधिक होंगे उतने ही कम समय में भोजन सामग्री समाप्त हो जाएगी। अतः यह एक प्रतिलोम समानुपात की स्थिति है। इसलिए 100 गुणा 20 बराबर है 125 गुणा y या 100 गुणा 20 बटा 125 बराबर है y या y बराबर है 16। वैकल्पिक रूप से हम x1 y1 बराबर है x2 y2 को x1 बटा x2 बराबर है y2 बटा y1 लिख सकते हैं, अर्थात y1 अनुपात x2 बराबर है y2 अनुपात y1 या 100 अनुपात 125 बराबर है y अनुपात 20 या y बराबर है 100 गुणा 20 बटा 125 बराबर है 16। पृष्ठ संख्या 221। उदाहरण 9। यदि 15 श्रमिक किसी दीवार को 48 घंटे में निर्मित कर सकते हैं तो इसी कार्य को 30 घंटे में पूरा करने के लिए कितने श्रमिकों की आवश्यकता होगी?
हल, मान लीजिए दीवार को 30 घंटे में निर्मित करने के लिए वाई श्रमिकों की आवश्यकता है, तब हम निम्नलिखित सारणी प्राप्त करते हैं। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है घंटों की संख्या 48, 30। दूसरी पंक्ति है श्रमिकों की संख्या 15 वाई। स्पष्टतः अधिक श्रमिक होने पर दीवार बनने में कम समय लगेगा, अतः यह एक प्रतिलोम समानुपात की स्थिति है, इसलिए 48 गुणा पंद्रह बराबर है 30 गुणा वाई, अतः 48 गुणा पंद्रह बटा तीस बराबर है वाई या वाई बराबर है 24। अर्थात इस कार्य को 30 घंटे में समाप्त करने के लिए 24 श्रमिकों की आवश्यकता है। प्रश्नावली तेरह दशमलव दो। एक, निम्नलिखित में से कौन से प्रतिलोम अनुपात में है? एक, किसी कार्य पर लगे व्यक्तियों की संख्या और उस कार्य को पूरा करने में लगा समय। दो, एक समान चाल से किसी यात्रा में लिया गया समय और तय दूरी। तीन, खेती की गई भूमि का क्षेत्रफल और काटी गई फसल। चार, एक निश्चित यात्रा में लिया गया समय और वाहन की चाल। पांच, किसी देश की जनसंख्या और प्रति व्यक्ति भूमि का क्षेत्रफल। दो, एक टेलीविजन गेम शो में एक लाख रुपए की पुरस्कार राशि विजेताओं में समान रूप से वितरित की जानी है। निम्नलिखित सारणी को पूरा कीजिए तथा ज्ञात कीजिए कि क्या एक व्यक्तिगत विजेता को दी जाने वाली पुरस्कार की धनराशि विजेताओं की संख्या के अनुक्रमानुपाती या व्युत्क्रमानुपाती है। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है विजेताओं की संख्या एक, दो, चार, पाँच, आठ, दस, बीस। दूसरी पंक्ति है प्रत्येक विजेता का पुरस्कार रुपए में एक लाख पचास हजार रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। तीन, रहमान तीलियों या डंडियों का प्रयोग करते हुए एक पहिया बना रहा है। वह समान तीलियाँ इस प्रकार लगाना चाहता है कि किन्हीं भी क्रमागत तीलियों के युग्मों के बीच के कोण बराबर हैं।
पृष्ठ संख्या 222 निम्नलिखित सारणी को पूरा करके उसकी सहायता कीजिए। इस सारणी में दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति है तीलियों की संख्या चार, छह, आठ, दस, बारह। दूसरी पंक्ति है क्रमागत तीलियों के एक युग्म के बीच का कोण 90 डिग्री 60 डिग्री, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। एक, क्या तीलियों की संख्या और क्रमागत तीलियों के किसी युग्म के बीच का कोण प्रतिलोम समानुपात में है? दो, पंद्रह तीलियों वाले एक पहिए के क्रमागत तीलियों के किसी युग्म का कोण परिकलित कीजिए। तीन, यदि क्रमागत तीलियों के प्रत्येक युग्म के बीच का कोण 40 डिग्री है तो आवश्यक तीलियों की संख्या कितनी होगी? चार, यदि किसी डिब्बे की मिठाई को 24 बच्चों में बांटा जाए तो प्रत्येक बच्चे को पाँच मिठाइयाँ मिलती हैं। यदि बच्चों की संख्या में चार की कमी हो जाए तो प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाइयाँ मिलेंगी? पाँच, एक किसान की पशुशाला में 20 पशुओं के लिए छह दिन का पर्याप्त भोजन है। यदि इस पशुशाला में 10 पशु और आ जाएँ, तो यह भोजन कितने दिन तक पर्याप्त रहेगा? छह, एक ठेकेदार यह आकलन करता है कि जसमिंदर के घर में पुनः तार लगाने का कार्य तीन व्यक्ति चार दिन में कर सकते हैं। यदि वह तीन के स्थान पर चार व्यक्तियों को इस काम पर लगाता है तो यह कार्य कितने दिन में पूरा हो जाएगा? सात, बोतलों के एक बैच को 25 बक्सों में रखा जाता है, जबकि प्रत्येक बक्से में 12 बोतलें हैं। यदि इसी बैच की बोतलों को इस प्रकार रखा जाए कि प्रत्येक बक्से में 20 बोतलें हों तो कितने बक्से भरे जाएँगे?
आठ, एक फैक्ट्री को कुछ वस्तुएँ तिरसठ दिन में बनाने के लिए बयालीस मशीनों की आवश्यकता होती है। उतनी ही वस्तुएँ चौवन दिन में बनाने के लिए कितनी मशीनों की आवश्यकता होगी? नौ, एक कार एक स्थान तक पहुँचने में 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलकर दो घंटे का समय लेती है। 80 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से उस कार को कितना समय लगेगा? पृष्ठ संख्या 223 दस। दो व्यक्ति एक घर में नई खिड़कियाँ तीन दिन में लगा सकते हैं। एक, कार्य प्रारंभ होने से पहले एक व्यक्ति बीमार पड़ जाता है। अब यह कार्य कितने दिन में पूरा हो जाएगा? दो, एक ही दिन में खिड़कियाँ लगवाने के लिए कितने व्यक्तियों की आवश्यकता होगी? ग्यारह, किसी स्कूल में 45 मिनट अवधि के आठ कालांश होते हैं। यह कल्पना करते हुए कि स्कूल का कार्य समय उतना ही रहता है, यदि स्कूल में बराबर अवधि के नौ कालांश हों तो प्रत्येक कालांश कितने समय का होगा? इन्हें कीजिए। एक एक कागज़ की शीट लीजिए, इसे आकृति में दर्शाए अनुसार मोड़िए। प्रत्येक स्थिति में भागों की संख्या तथा एक भाग का क्षेत्रफल लिखिए। पहले हमारे पास एक वर्गाकार कागज़ है। हमने उसे मोड़कर दो हिस्सों में बांटा। दोबारा मोड़ा तो हमें चार हिस्से मिले। इसके बाद मोड़ने पर हमें आठ हिस्से मिले। इसके बाद जब हमने दोबारा मोड़ा, तब हमें सोलह हिस्से मिले। अपने प्रेक्षणों की सारणी बनाइए और उसकी अपने मित्रों से चर्चा कीजिए। क्या यह एक प्रतिलोम समानुपात की स्थिति है? क्यों? यहाँ पर एक सारणी बनी है। इसकी पहली पंक्ति है भागों की संख्या एक, दो, चार, आठ, सोलह। दूसरी पंक्ति है प्रत्येक भाग का क्षेत्रफल, कागज़ का क्षेत्रफल, कागज़ के क्षेत्रफल का एक बटा दो, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। दो, वृत्तीय आधार वाले विभिन्न मापों के कुछ बर्तन लीजिए। प्रत्येक बर्तन में पानी की समान मात्रा भरिए। प्रत्येक बर्तन का व्यास और उस बर्तन में पानी किस ऊंचाई तक है, उसे मापकर लिखिए। अपने प्रेक्षणों की एक सारणी बनाइए। क्या यह एक प्रतिलोम समानुपात की स्थिति है? यहाँ पर तीन बर्तन बने हैं। उनकी ऊंचाई है H1, H2 और H3। व्यास है D1, D2 और D3। यहाँ पर एक सारणी बनी है। सारणी की पहली पंक्ति है बर्तन का व्यास सेंटीमीटर में। इसके बाद तीन रिक्त स्थान हैं। दूसरी पंक्ति है पानी के स्तर की ऊंचाई सेंटीमीटर में। इसके बाद तीन रिक्त स्थान हैं।
पृष्ठ संख्या 224 हमने क्या चर्चा की? एक, दो राशियाँ x और y प्रत्यक्ष या सीधे समानुपात में अथवा परस्पर अनुक्रमानुपाती कही जाती हैं। यदि वे साथ-साथ इस प्रकार बढ़ती या घटती हैं कि उनके संगत मानों का अनुपात अचर रहता है, अर्थात यदि x बटा y बराबर है k हो, जहाँ k एक धनात्मक अचर है, तो x और y परस्पर अनुक्रमानुपाती कहलाती हैं। इस प्रकार की स्थिति में यदि x के मानों x1, x2 के लिए y के संगत मान क्रमशः y1, y2 हों, तो x1 बटा y1 बराबर है x2 बटा y2 होता है। दो दो राशियाँ x और y प्रतिलोम समानुपात में अथवा परस्पर व्युत्क्रमानुपाती कही जाती हैं। यदि x में हुई एक वृद्धि y में एक समानुपाती कमी उत्पन्न करे तथा x में हुई एक कमी y में एक समानुपाती वृद्धि उत्पन्न करे ताकि इनके संगत मानों का गुणनफल अचर रहे। अर्थात यदि xy बराबर है k हो तो x और y परस्पर व्युत्क्रमानुपाती कहलाती हैं। इस स्थिति में यदि x के मानों x1, x2 के लिए y के संगत मान क्रमशः y1, y2 हों तो x1 y1 बराबर है x2 y2 या x1 बटा x2 बराबर है y2 बटा y1 होता है। यह अध्याय यहीं समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.